हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sanjay technical at the rate twenty one में। आज की इस वीडियो में हम सात एक दो हज़ार तेईस यानी कि कल के डेट में जो इवनिंग का पेपर हुआ था, उस पेपर में जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उन क्वेश्चन का जो है डिस्कशन करने वाले हैं। क्वेश्चन जैसे कि आप लोगों ने अनुभव किया होगा, क्वेश्चन का लेवल काफ़ी ईजी था, क्वेश्चन कोई बहुत टफ नहीं था। तो उम्मीद है आप लोगों ने अच्छा स्कोर किया होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर फिर अगर कोई आपके माइंड में कोई क्वेश्चन याद आ रहा हो तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जो सबसे पहला एक क्वेश्चन हमने नोट किया वो था एक जो है आयरन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था कि पिग आयरन का उत्पादन किस भट्टी से किया जाता है। तो जैसा कि इस क्वेश्चन को मैं लगभग कई बार आपको लोगों के साथ में डिस्कस कर चुका हूँ कि अलग-अलग फर्नेस को के द्वारा जो है अलग-अलग प्रकार के हम आयरन का जो है प्रोडक्शन करते हैं। जैसे कि पिग आयरन की बात करें स्पेशली तो आपके ब्लास्ट फर्नेस से तैयार किया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछा गया था कि पिग आयरन का उत्पादन किस फर्नेस से या किस भट्टी से किया जाता है। तो याद रखिएगा ये आपके ब्लास्ट फर्नेस से किया जाता है, तो आपके उसमें ब्लास्ट फर्नेस राइट आंसर था। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन था एक जो है नॉन जैसे कि नॉन टेक में भी क्वेश्चन पूछे गए थे, तो उसमें एक क्वेश्चन था इंग्लिश का, हैंडसम का अपोजिट या एंटोनिम्स लिखना था आपको। तो हैंडसम का अपोजिट या एंटोनिम्स हो जाएगा आपका अगली, ठीक है। तो उम्मीद है आप लोगों ने इसका राइट आंसर किया होगा। उसके बाद एक थर्ड क्वेश्चन है, माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कितना होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में आपसे कि माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट कितना है, तो याद रखिएगा zero point zero one millimetre होता है। इस प्रकार के क्वेश्चन हमने आप लोगों के जितने भी हमने जो सीरीज चलाई थी उसमें कई बार हमने डिस्कस किया होगा माइक्रोमीटर का लीस्ट काउंट, इसका वर्किंग प्रिंसिपल, इसके मटेरियल के बारे में, तो इन सारी चीज़ों को हमने डिस्कस ऑलरेडी कर दिया है। और जो हमारी सीरीज थी सौ दिन की सिलेक्शन वाली क्लास डीआरडीओ के लिए, उस सीरीज़ में से काफ़ी जो क्वेश्चन थे, लगभग हम कह सकते हैं कि लगभग सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव क्वेश्चन जो है आपके एच कॉपी पेस्ट पूछे गए थे एग्जाम में। तो अगर किसी ने वो सीरीज़ कंप्लीट देख करके गई हो तो डेफिनेटली ही उसको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं हुई हो, नहीं हुआ होगा एग्जाम में, ठीक है। तो एक बार आप लोग बिलीव करके अगर किसी भी टेक्निकल एग्जाम की, मैं ये नहीं कह रहा कि मैं डीआरडीओ के लिए, वो जो सीरीज़ है आप लोगों के लिए मोर देन सफिशियंट है किसी भी एग्जाम को जो है क्रैक करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे जो एक क्वेश्चन है वो आपके एनफ क्वेश्चन हमने ऐड किए हैं। अब उसको सीरीज़ को मैं आगे भी कंटिन्यू करूँगा और उसमें जो भी क्वेश्चन रह गए हैं उसको कंप्लीट करने की मैं कोशिश करूँगा कि उसको लगभग जो है और सौ वीडियो उसमें प्रोवाइड किया जाए ताकि आपके किसी भी प्रकार के एग्जाम हो तो उसमें से उसका जो है आपको बेनिफिट मिल सके। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका फोर नंबर का, साइन बार का साइज कैसे लिया जाता है। तो याद रखिएगा ये भी क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछा गया था। तो याद रखेंगे कि साइन बार का जो साइज है वो दो रोलर्स के बीच की दूरी से लिया जाता है। तो इसमें राइट आंसर था दो रोलर्स के बीच की दूरी, ठीक है। साइन बार से संबंधित हमने भी कई सारे वीडियोज़ में कई बार आपको जो है रिवीजन कराया है कि साइन बार का वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, इसकी किस या किस मटेरियल से बनाया जाता है और इसका साइज कैसे लिया जाता है। तो ये काफ़ी क्वेश्चन इजी पूछे गए थे चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका फाइव नंबर का, ए ग्रेड के बी ब्लॉक का किस धातु से बनाए जाते हैं? तो ये भी क्वेश्चन पूछा था बी ब्लॉक से संबंधित कि ए ग्रेड का जो बी ब्लॉक होता है वो किस धातु से बनाए जाते हैं। तो याद रखिएगा ये आपके हाई ग्रेड स्टील से बनाए जाते हैं। इसके साथ ही जो बी ग्रेड के जो बी ब्लॉक होते हैं वो आपके कास्ट आयरन से बनाए जाते हैं, ठीक है। या इसमें साइज़ के भी इसके डिफरेंट होता है। जो ए ग्रेड का साइज होता है वो सौ मिलीमीटर होता है, जो बी ग्रेड का जो बी ब्लॉक होता है तो वो आपके तीन सौ मिलीमीटर का होता है। तो ये भी आप लोग याद रखेंगे, सौ मिलीमीटर का जो बी ब्लॉक होता है वो एक सौ मिलीमीटर, जबकि बी ग्रेड का जो बी ब्लॉक होता है वो तीन सौ मिलीमीटर का होता है, ठीक है। तो इस प्रकार से आ, आ, हो सकता है आगे नेक्स्ट एग्जाम में आपसे क्वेश्चन पूछ सके पूछ सकता है। तो आप लोगों को किसी प्रकार के एग्जाम क्वेश्चन को आंसर करने के लिए आपको रेडी रहना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अभी इनको लग रहा था कि क्वेश्चन ही नहीं मिल रहा है, अब फर्नेस से दो दो क्वेश्चन पूछ लिए इन्होंने, फिर पूछ लिया question wrought iron, wrought iron किस भट्टी से प्राप्त किया जाता है? तो याद रखिएगा राट आयरन जो है आपके पुडलिंग फर्नेस से तैयार किया जाता है। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ में कई बार डिस्कस कर चुका हूँ। राट आयरन किस भट्टी से तैयार किया जाता है, किस फर्नेस से तैयार किया जाता है, तो ये पुडलिंग फर्नेस से तैयार किया जाता है, ठीक है। ये सबसे शुद्ध लोहा होता है, ठीक है। तो ये काफ़ी क्वेश्चन ईजी पूछे गए थे। उम्मीद है आप लोगों ने काफ़ी जो है अच्छे से क्वेश्चन को अटैम्प्ट किया होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप सेवन नंबर का, धातु के किस गुण के कारण उसके तार बनाए जाते हैं? तो मेटल से संबंधित काफ़ी क्वेश्चन पूछे गए थे, तो याद रखिएगा मेटल से संबंधित उसकी प्रॉपर्टी से क्वेश्चन पूछा गया था कि धातु के किस गुण के कारण उसके तार बनाए जाते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि धातु के अंदर डक्टिलिटी का गुण होता है, जिसकी वजह से हम उसके क्या बना सकते हैं, उसके तार बनाते हैं। ये भी क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ में कई बार डिस्कस कर चुका हूँ, ठीक है। मुझे पूरे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते समय एक भी ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं दिखा जो इसमें आपको ये लग रहा हो कि हमने ये क्वेश्चन जो है हमारी जो सीरीज है drdo के लिए सौ दिन की सिलेक्शन वाली क्लास, उस सीरीज में से क्वेश्चन ना पूछा गया हो। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं था जो आपके टेक्निकल जैसे कि प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछे गए हों। क्वेश्चन काफ़ी ईजी थे, तो उम्मीद है आप लोगों ने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका एट नंबर का, ट्राई स्क्वायर की शुद्धता कितनी होती है? तो ट्राई स्क्वायर से संबंधित हमने कई बार डिस्कस किया है कि ट्राई स्क्वायर का कार्य क्या होता है, इसकी एक्यूरेसी कितनी होती है। तो याद रखिएगा ट्राई स्क्वायर की जो एक्यूरेसी होती है वो होती है zero point zero zero two पर टेन मिलीमीटर, ठीक है। और इसकी फंक्शन की बात करें, इसके यूजेस की बात करें, तो यह जो है वर्कपीस को नाइन्टी डिग्री पे सेट करने के लिए, ठीक है, वर्कपीस की समकोण को चेक करने के लिए, जब की जो जब की सतह है उसकी फ्लैटनेस को चेक करने के लिए है जो है यह ट्राई स्क्वायर का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें बर भी दिए जाते हैं, स्लॉट्स दिए जाते हैं, ताकि उसमें जो आपके वर्कपीस का जो बर वगैरह है तो उसमें आपको आसान मिल सके। तो ये कॉमन बहुत ही कॉमन क्वेश्चन पूछे गए थे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका नाइन नंबर का, किस ड्राइव में पुलियाँ विपरीत दिशा में घूमती हैं? तो पावर ट्रांसमिशन से भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो याद रखिएगा ये क्रॉस बेल्ट ड्राइव में भी जो है, क्रॉस बेल्ट ड्राइव में जो है आपकी जो पुली होती है वो विपरीत दिशा में घूमती हैं। सॉरी, जो आपका बेल्ट होता है वो क्या होता है, विपरीत दिशा में घूमता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका टेन नंबर का पूछा गया था, किसी पॉजिटिव ड्राइव किस किसे पॉजिटिव ड्राइव ड्राइव कहते हैं? तो याद रखिए ओपन बेल्ट ड्राइव को हम पॉजिटिव ड्राइव ही कहते हैं। अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था आ, मैं क्या कहते हैं फायर से संबंधित, और फायर से संबंधित हमने जो है आप लोगों के लिए स्पेशली एक डेडिकेटेड वीडियो प्रोवाइड की थी फायर और फायर एक्सटिंग्विशर से संबंधित। ठीक है, तो उसमें फायर जितनी भी प्रकार की होती हैं और उनको बुझाने के लिए जो अभी हम एक्सटिंग्विशर यूज़ करते हैं उन सारे के बारे में हमने डिस्कस किया था। और इसके साथ ही जब भी हमने डिस्कशन किया है फायर से संबंधित तो उस सारे भी जितने भी प्रकार के आपके फायर होते हैं और जितने भी प्रकार के आपके फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं उस सारे जो है फायर एक्सटिंग्विशर के बारे में और सारे जो है आपके फायर के बारे में हमने डिस्कस किया है। और ये काफ़ी एक, एक जो है सिंपल क्वेश्चन पूछा गया था एक्चुअली फायर से संबंधित कि फायर लकड़ी कागज़ से लगने वाली को किस में रखा जाता है। तो याद रखिएगा कि इसे हम क्लास ए में रखते हैं। ठीक है, और एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था लुब्रिकेंट से संबंधित, वीक फीड लुब्रिकेशन का किसका उदाहरण है? तो याद रखिएगा वीक फीड लुब्रिकेशन जो है आपका ग्रेविटी फीड का लुब्रिकेशन का उदाहरण है। क्वेश्चन आपसे कभी कभी यही पूछता है कि ग्रेविटी फीड का लुब्रिकेशन का सबसे अच्छा उदाहरण क्या है, तो वीक फीड लुब्रिकेशन। इस बार थोड़ा सा घुमा के पूछा था कि वीक फीड लुब्रिकेशन किसका उदाहरण है, तो याद रखिएगा ये ग्रेविटी फीड का फीड लुब्रिकेशन का उदाहरण है। इसके साथ ही थर्टी नंबर क्वेश्चन था आपका, थर्टी नंबर नहीं है मतलब ये हमारे तरफ से थर्टी नंबर है, बाकी क्वेश्चन ये जो है आपकी इनकी नंबरिंग अलग अलग थी। ठीक है, तो क्वेश्चन आपका अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपसे, किसका प्रयोग पाइपलाइन को मोड़ने के लिए किया जाता है? तो पाइपलाइन में अगर पाइप को मोड़ना हो कहीं से तो वहाँ पे हम क्या करते हैं, एल्बो का प्रयोग करते हैं, एल्बो उसमें राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन पूछा था गया था ये, इस I think ये पहले ही क्वेश्चन पूछा था, कैसल पैसल सॉरी कैसल नट को कैसल नट में स्लॉट्स क्यों दिए जाते हैं? तो याद रखेंगे ये भी क्वेश्चन हम लोगों ने कई बार डिस्कस किया है कि कैसल नट में जो स्लॉट्स दिए जाते हैं वो स्प्लिट पिन को लगाने के लिए दिए जाते हैं। ठीक है, तो काफ़ी क्वेश्चन बहुत ही मतलब इजी पूछे गए थे, हमने हमने मतलब एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इस प्रकार से DRDO क्वेश्चन पूछ सकता है, लेकिन फिर भी अब जो है हम उन्हीं लोगों को क्वेश्चन अच्छा जो है आसान लग रहा होगा जिनकी प्रिपरेशन थोड़ी अच्छी रही होगी, बाकी जिन्होंने प्रिपरेशन नहीं की उनके लिए तो फिर भी कहेंगे कि क्वेश्चन क्या था, काफ़ी टफ था। तो ज़रूरी है कि आप लोग प्रिपरेशन अच्छे से करिए और डिपार्टमेंट को कंप्लेन ना करें। अगर आपकी प्रिपरेशन अच्छी है तो आप किसी भी प्रकार से क्वेश्चन पूछें तो उसका जो है आप राइट आंसर करके आएंगे और अपना जो है जो भी स्कोर है वो आपका जो है काफ़ी अच्छा होगा और आपका सिलेक्शन सुनिश्चित होगा। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है आपके थ्रेड के दो साइड्स ऊपर की तरफ जिस जगह पे मिलते हैं उसे क्या कहते हैं। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर क्रेस्ट हो जाएगा। और जब नीचे की तरफ जो साइड्स मिलती हैं उसे हम रूट कहते हैं। तो क्रेस्ट, रूट, इन सब इनसे क्वेश्चन आपसे एग्जाम पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था आपका मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट इनवार स्टील के क्यों बनाए जाते हैं। तो ये भी हम मैं आपको कई बार बता चुका हूँ कि अधिकतर जो मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है आपके इनवार स्टील के बनाए जाते हैं। तो ये क्यों बनाए जाते हैं, क्योंकि इनके अंदर जो इन इनके जो अंदर होता है वह लो थर्मल एक्सपेंशन का प्रॉपर्टीज होती है इनवार स्टील के अंदर, ठीक है। तो लीस्ट कोफिशिएंट एक्सपेंशन इसमें आपका राइट आंसर था, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, किसी पाइप के अंदर अंदरूनी चूड़ी काटने के लिए किसका प्रयोग करते हैं। तो ये तो काफ़ी आसान क्वेश्चन पूछा गया था आपसे कि पाइप के अंदर इंटरनल थ्रेड काटने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, तो टेप का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये काफ़ी और बाहरी चूड़ी काटना हो तो हम डाई का प्रयोग करते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछा गया था सीरीज को कंप्लीट करने के लिए, ये रीजनिंग से संबंधित क्वेश्चन था। तो जैसा कि आपको सीरीज को ऑब्जर्व करके पता चलेगा कि यहाँ पे 27 है, उसके बाद 125 है और उसके बाद 216 है, बीच में गैप है। तो यहाँ पे क्या नंबर होना चाहिए, तो जैसे कि थ्री के क्यूब करेंगे तो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, फिर उसके बाद फाइव का करेंगे, उसके बाद सिक्स करेंगे, तो बीच में नंबर कितना क्या बच रहा है, जैसे कि थ्री का हो गया, फाइव का हो गया और सिक्स का हो गया, तो बीच में नंबर क्या बच रहा है, फोर बज रहा है। तो फोर का अगर करेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर फोर जा सिक्सटी फोर, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा फोर का क्यूब करेंगे अगर तो सिक्सटी फोर, तो सिक्सटी फोर इसमें राइट आंसर था, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन था आपका नाइनटीन नंबर का, कह रहा है कि एक इसी काम को एक, एक, एक इसी काम के एक बटा चार भाग को चार दिन पूरा करता है, बी उसी काम को एक बटा भाग का एक बटा पाँच भाग चार दिन पूरा करता है, तो बताओ दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन पूरा करेंगे। तो इसका जो है आप इसका सोल्यूशन कर लीजिएगा। सोल्यूशन इसमें अगर हम करेंगे तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। इसका जो राइट आंसर आ रहा था एटीन अपन नाइन आ रहा था, ठीक है, दिन आ रहा था इसका आंसर, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा आपका आंसर सही है या नहीं है, लेकिन इसका राइट आंसर जो होगा, सॉरी दिन में बार बार गलत लिख दे रहा हूँ, एट्टी पर नाइन दिन आ रहा था, ठीक है, दिन। तो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, वेल्डिंग में आर्क सप्लाई को एसी सप्लाई को डीसी में कौन कन्वर्ट करता है। तो याद रखिएगा वेल्डिंग से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे गए थे, एक फीलर आर्ट से संबंधित भी कोई क्वेश्चन पूछा गया था, तो वो क्वेश्चन मुझे याद नहीं आ रहा था। अगला क्वेश्चन की तो इसमें क्या आपका राइट आंसर जाएगा ट्वेंटी नंबर का, वेल्डिंग में एसी सप्लाई को डीसी में कौन कन्वर्ट करता है, तो ये आपका रेक्टिफायर है। ये भी एग्जाम में कई सारे एग्जाम क्वेश्चन रिपीट होता है और एक बार पुनः ये क्वेश्चन रिपीट हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन था आपका, पाइप फिटिंग में निम्न में से किसका प्रयोग नहीं करते हैं, तो उसमें गियर एक ऑप्शन था, बाकी जो निम्पल वगैरह कुछ दिया था तो उसमें गियर एक था आपका और था, तो गियर इसमें राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था एक क्वेश्चन, कार्बाइड में कौन सा रेक एंगल दिया जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे कि कार्बाइड में आपके जो है नेगेटिव रेक एंगल दिए जाते हैं, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
और रेक एंगल की बात करें तो तीन प्रकार के होते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो रेक एंगल, ठीक है। तो जो डक्टाइल मटेरियल होते हैं वहाँ पे के पॉजिटिव रेक एंगल दिए जाते हैं, ठीक है। जो हार्ड होते हैं वहाँ पे नेगेटिव रेक एंगल। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन एक पूछा गया था, ये क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए एक ही DRDO के लिए हमने नॉन टेक के लिए वीडियो प्रोवाइड की थी आप लोगों को, ठीक है, जिसमें हमने कुछ साइंस के, उसके बाद जीके के, करंट अफेयर के क्वेश्चन का डिस्कशन किया था। उसमें हमने इसको बताया था कि ये याद रख लीजिएगा DRDO के वर्तमान अध्यक्ष कौन है और इसकी फाउंडेशन जो है इसका इसकी स्थापना कब हुई थी, क्योंकि इस DRDO के आप एग्जाम देने जा रहे हैं तो इसकी काफ़ी चांसेस अधिक हैं कि जो डिपार्टमेंट से संबंधित कुछ क्वेश्चन है वो आपसे पूछ सकते हैं। तो ये क्वेश्चन रिपीट हो गया। तो अगर आप लोग विश्वास करेंगे तो डेफिनेटली जो भी हमने कंटेंट आप लोगों के लिए दिए हैं वो मोर देन सफिशियंट है किसी प्रकार के एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ठीक है। अगर आप, मैं आपसे एक बार पुनः रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि भले ही आपका एग्जाम कंप्लीट हो गया हो, भले ही आपने कैसा भी स्कोर किया हो, लेकिन एक बार खूब खुद हौसला जगाइए और जो हमने सीरीज दी आप लोगों के लिए प्रोवाइड की है DRDO के लिए 100 दिन की सिलेक्शन वाली क्लास, उसमें मोर देन हमने 80 वीडियो प्रोवाइड की है आप लोगों के लिए। एक बार अगर आप भले ही आपका DRDO का एग्जाम कंप्लीट हो गया, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार उस सीरीज में शामिल सारी वीडियो को देख लीजिएगा, डेफिनेटली आने वाले एग्जाम में आप बहुत बेहतर प्रदर्शन करेंगे, ठीक है। तो एक बार देखिएगा जरूर। बाकी हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन था आपके हिसाब से ग्रेफाइट कैसा लुब्रिकेंट है, तो याद रखेंगे ग्रेफाइट जो है आपका सॉलिड लुब्रिकेंट की कैटेगरी में आता है। लुब्रिकेंट की बात करें तो आपके तीन प्रकार के होते हैं, मैं आपसे कई बार बताते आ रहा हूँ। डेली में जो जब भी लुब्रिकेंट का कोई क्वेश्चन आता है तो मैं पूरा इसका डिटेल्स करता हूँ आप लोगों के साथ। तो डेफिनेटली मुझे उम्मीद है आपने इसका राइट आंसर करके आया हो, आया होगा आप लोग। तो ग्रेफाइट का कैसा लुब्रिकेंट है, तो सॉलिड लुब्रिकेंट है। लुब्रिकेंट कितने प्रकार का होते हैं, तीन, सॉलिड, सेमी सॉलिड और लिक्विड, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था एक आपका, रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में क्या में क्या बदलता है, तो रेक और पिनियन में एक क्वेश्चन आपसे ये घुमा के पूछा गया था, रेक और पिनियन करता क्या है, तो ये रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में कन्वर्ट करता है या लीनियर मोशन को रोटरी मोशन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो क्वेश्चन थोड़ा सा घुमा के पूछा गया था इस बार कि रोटरी मोशन को लीनियर मोशन में कौन कन्वर्ट करता है, तो रेक और पिनियन जो है आपका इसमें राइट आंसर हो जाएगा। एक जिंक से, से पूछा गया था क्वेश्चन कि इसका एस क्या है, तो कालामाइन इसमें राइट आंसर था, कालामाइन इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो हमने जितने भी क्वेश्चन हमको याद आ रहे थे हमने 26 क्वेश्चन का कलेक्शन किया है जो भी एग्जाम हुए थे, और एग्जाम का लेवल जो है काफ़ी ऐसा आसान था। आप लोग को ज़्यादा जिन लोगों का अभी आने वाले दिनों में एग्जाम है उन लोगों को ज़्यादा चिंतित होने की जरूरत नहीं है। आप लोग पेशेंस के साथ में एग्जाम को अटैम्प्ट करिएगा, डेफिनेटली आप अच्छा स्कोर करेंगे और ज़्यादा क्या कहते हैं हेजिटेशन लेने की कोई प्रॉब्लम, मतलब कि आपको ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर जिनके पास टाइम है वो लोग जो भी हमारी क्लासेज हैं उनको देख सकते हैं, आपका डेफिनेटली आपके एग्जाम में उसका जो है बेनिफिट आपको मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में इतना है, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।